हेलो स्टूडेंट, आज हम करते हैं section C. section C में सत्रहवां जो क्वेश्चन है, दूसरे और तीसरे पद समांतर श्रेणी के चौबीस और अट्ठाईस हैं, तो ए टू का मान दे रखा है चौबीस, ये होता है ए प्लस डी, ये तो दे रखा है चौबीस समीकरण एक, और ए थ्री का मान दे रखा है अट्ठाईस, तो आ जाएगा ए प्लस टू डी बराबर अट्ठाईस। दोनों समीकरणों को हम माइनस कर देंगे, एक माइनस दो, तो आ जाएगा ए प्लस डी बराबर चौबीस, ए प्लस टू डी बराबर अट्ठाईस। माइनस करेंगे तो नीचे वाली लाइन के चिन्ह चेंज हो जाएंगे, तो ए से ए कट गया, डी माइनस टू डी आ जाएगा माइनस का डी, चौबीस माइनस अट्ठाईस माइनस का चार, तो डी का मान आ गया चार। समीकरण एक में रख देंगे डी का मान चार, तो ए का मान आ जाएगा बीस, मतलब ए बीस और डी चार। अब हमने निकालना है इकसठ पदों का योगफल। अब हमने निकालना है श्रेणी के इकसठ पदों का योगफल, तो क्या होगा, एस एन का फॉर्मूला होता है एन बटे दो, दो A plus N minus one D. तो देखो क्या होगा, एस इकसठ क्या होगा, इकसठ बटे दो, ए का मान बीस है तो दो को बीस से गुना करेंगे चालीस, इकसठ माइनस वन आ जाएगा साठ और डी का मान है चार, तो आ जाएगा इकसठ बटे दो, ये आ जाएगा दो सौ चालीस प्लस चालीस, दो सौ अस्सी। दो और एक सौ एक के मध्य पाँच से विभाजित होने वाली संख्या है, तो पहली संख्या है पाँच, फिर होती है दस और फिर उसके आगे लास्ट वाली हो जाएगी सौ। अब देखो क्या है, ए का मान तो है पाँच और डी का मान भी क्या है, दस माइनस पाँच, पाँच आ जाएगा। ए एन को ले लेते हैं सौ, तो फॉर्मूला लगाते हैं ए एन, ए एन की जगह रख देते हैं A plus N minus one D बराबर सौ। ए का मान रख देते हैं, ए का मान हमारे पास है पाँच, एन माइनस वन और डी का मान भी है पाँच और सौ, तो पाँच उधर जाके माइनस हो जाएगा और ब्रैकेट में पाँच को गुना कर देते हैं, पाँच एन माइनस पाँच, और पाँच उधर जाके आ जाएगा सौ माइनस पाँच, फिर ये पाँच और पाँच कट जाएगा तो पाँच एन बराबर आ जाएगा सौ, एन का मान आ गया बीस। ठीक है, तो इसका मतलब है हमने बीस पदों का योगफल निकालना है। तो बीस पदों के योगफल के लिए देखो क्या है, एस एन का फॉर्मूला है S N equal to N बटे दो, एक तो ये फॉर्मूला भी होता है ए प्लस ए एन, जब लास्ट वाला पद दे रखा है, तो लास्ट वाला पद सौ था, पहला पद पाँच था और बीस हमारे पास पद है टोटल, तो आ जाएगा दस गुना एक सौ पाँच, वन ज़ीरो फाइव ज़ीरो। एक्स अक्ष पर वह बिंदु ज्ञात कीजिए जो इससे समान दूरी पर स्थित है। तो एक्स अक्ष पर जो बिंदु होता है ना, वो हम लेते हैं ए कोमा ज़ीरो की फॉर्म में, इसको पी लिख देते हैं। तो हमारे पास क्या आ गया, P A equal to P B, ये हमें दे रखा है।
ए हम ले लेते हैं माइनस दो कोमा तीन को, बी ले लेते हैं माइनस तीन कोमा चार को। फॉर्मूला हमारे पास होता है x two minus x one whole square मतलब minus two minus a whole square plus three minus zero whole square बराबर माइनस तीन minus a whole square plus four minus zero whole square. दोनों साइड वर्क कर देंगे तो वर्गमूल हट जाएगा। इस ब्रैकेट में से माइनस कॉमन लेंगे तो इसको लिखेंगे दो plus a whole square plus नौ, इसको लिख देंगे तीन plus a whole square plus सोलह। अब ब्रैकेट खोल देंगे तो दो प्लस ए होल स्क्वायर तो आ जाएगा चार प्लस ए स्क्वायर प्लस चार ए प्लस नौ। तीन प्लस ए होल स्क्वायर का मतलब होगा नौ प्लस ए स्क्वायर प्लस छः ए और चार का स्क्वायर हो जाएगा सोलह, ठीक है। तो यहाँ आ जाएगा ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कट जाएगा, यहाँ आ जाएगा चार, नौ से नौ कट गया तो चार ए माइनस छः ए, आ जाएगा सोलह माइनस चार, तो माइनस दो ए बराबर बारह और ए का मान आ गया माइनस छः, तो बिंदु आ जाएगा एक्स अक्ष पर माइनस छः कॉमा ज़ीरो। अब अगले में बताना है कि ग्यारह कॉमा आठ और एक कॉमा तीन इसको किस अनुपात में विभाजित करते हैं। इसको पी ले लेते हैं, इसको क्या, इस बिंदु को ले लेते हैं आर, तो लेमडा अनुपात एक में विभाजित करता है। आर बिंदु हम ले लेते हैं सात कॉमा छः, तो क्या होता है M one X two, lambda को एक से गुना करते हैं प्लस एक को इस वाले को ग्यारह से गुना करेंगे, एक गुना ग्यारह बटे में लेमडा प्लस एक और बराबर में क्या है एक्स निर्देशांक सात, तिरछा गुना कर देंगे तो आ जाएगा सात लेमडा प्लस सात, यह आ जाएगा ग्यारह एक लेमडा लेमडा प्लस ग्यारह, तो आ जाएगा लेमडा एक साइड में ले जाएंगे तो सात लेमडा माइनस लेमडा, तो छः लेमडा बराबर ग्यारह माइनस चार, तो लेमडा बराबर आ जाएगा, ये ग्यारह माइनस सात है सॉरी, लेमडा बराबर आ जाएगा चार बटे छः मतलब दो बटे तीन, तो अनुपात जो आ जाएगा वो आ जाएगा दो अनुपात तीन। उन्नीसवें क्वेश्चन में इसका मान निकालना है। देखो ऊपर सत्रह है नीचे तिहत्तर है, दोनों का जोड़ नब्बे होता है, तो ऊपर वाले साइन को मैं लिख दूंगा कोस और नब्बे में से ये कोण माइनस कर देंगे सत्रह और नीचे कोस तिहत्तर प्लस इसमें भी नब्बे है तो ऊपर वाले कोस को मैं लिख दूंगा साइन और नब्बे में से माइनस कर दिया सड़सठ और बटे में है साइन तेईस, और ऐसे ही अगला है माइनस छः, ऊपर वाले को मैं लिख दूंगा कोस और नब्बे माइनस पंद्रह और बटे में है कोस पिचहत्तर, तो क्या आ जाएगा पाँच कोस तिहत्तर बटे में कोस तिहत्तर प्लस दो साइन तेईस बटे में तेईस साइन तेईस माइनस छः कोस पचहत्तर बटे में कोस पचहत्तर, तो कोस पचहत्तर पचहत्तर साइन तेईस तेईस और साइन कोस तिहत्तर तिहत्तर कट जाएंगे, तो क्या रह जाएगा पाँच प्लस दो माइनस छः, तो आंसर आ जाएगा एक। ऐसे ये सिद्ध करना है। सिद्ध करने के लिए देखो क्या होता है कि ये कोस चार थीटा है ना, इसको लिख देंगे कोस स्क्वायर थीटा स्क्वायर और साइन स्क्वायर थीटा बाहर आ जाएगा स्क्वायर। इसमें टू साइन स्क्वायर थीटा जोड़ेंगे अपनी तरफ से और कोस स्क्वायर थीटा भी जोड़ेंगे, minus two sine square theta cos square theta कर दिया। तो पहले वाले तीन से तो वर्ग बन गया, sine square theta plus cos square theta का वर्ग minus two sine square theta cos square theta, और इसकी जगह तो आ गया sine square theta cos square theta one, one का स्क्वायर होता है one, minus two sine square theta cos square theta equal to R H S. निम्न का माध्य निकालना है तो इसका माध्य आप पग विचलन विधि से कर लेना, वो सबसे इजी रहता है, और बहुलक अभी किया ही था, बहुलक वर्ग अंतराल वाले क्वेश्चन से, उससे करना है।